नमस्कार दोस्तों और बात करते हैं बैंगरिफिटिक हैं दोस्तों बैंग्नी पर कल केलीयर कट बता दिया कि फ़ परlle यह वह यहां यहां पर महने इक होना है कि इसमें घर नती है और वह वह जाया yolन देख सकते है आपके इस प्रकार लाष्ट में मुव भी आया और फिर से इंटरड में अच्छा से मुव आया तो यह एक ज़ी क्लियर कट लिए के डाटा और टेकनिकल चार्ट से भी आपको बिल्कुल क्लियर कट यहां बताया गया था यहां फर यहां पर एक बाउंस बेक की उम्मीद य चार्ट इस प्रकार इसका मोग कर रहा आपको अगर मैं चार्ट का बिल्कुल नयर डिखाऊ मैं देख सकते हैं चार्ट इस प्रकार से एक यहां से झो स região पर द। important इक देख सकता है कि अगर मैंने चार्ट को कल आपको इनलेसिस तरह से करवा दिया था चार्ट को कल एक प्रोपरली यहां पर एनलाइसिस जो आपको करवाई गई थी दोस्तों तो बिल्पुल इसमें क्लियर कट आपको बताया था कि इंट्राड में एक बाउंस पर देखने को बल सकता है कि निफ्टी की चाल इस परकार है यहां पर फिर थका उठाई फिर थका उ आसकती है एक एंगलफी पेटर्न से आपको केंडर सिक पेटर्न से समझाय गया था कि इसमें पर्सों के रोज़ी बता दिया था इसमें एक सेलिंग प्रेसर आया तो यह दोस्तों कहना कि इंट्राडे का डेलिके डेली चार्ट को एनलेसिस करना पड़ता है कि मार्केट कि इंडिकेटर है देख सकते हैं अच्छी कासी यहां पर सेलिंग प्रेसर आया था ठीक है और टेकनिकल चार्ट से यहां पर आपको दिखाया था कि मार्केट में आर्जिसमें बाउंस बिका सकता है और एफ आई के डाटा का भी मैंने एनलासिस करके बताए था कि एफ आटा इंडेक्स को, बाय किया है, तो इंत्रे डे में एक अच्छा सा बाउंस भेगव आँ देखने को मिल सकता है, तो अच्छा सा बाउंस भे लिला और टेकनिकल चार्ट बिल्कुलबुल, किलियर कट किस परकाट टेकनिकल चार्ट से आपको यह बताया गया है कि इसका आर साथ सो 662 है ठीक है अगर वो इस टोफ रोज लग जाता है न यह लग गए सब्सक्रम से एंग बैंग निपटी आपको बार्गयियार को भी टेश करताव नहीं करता है अगर इसको यह तटोफिल करता है क्योंकि एनकल। प्रेटर्न जो बनना है वह भोढ़ी शेलिंग परे शेलिंग परेशर भापस भी ला सकता है अभी इसको वापस लिए सकता है शेलिंग परेशर खतम होगया है पर यहांग सिर्धार यहां से तला और इसKण यहांए यहां से एक बढ़िया एक मुव उराई का वो आएगा 11,850 का और 11,990 का लगबग लगबग यान कि इसने 12,000 को टच किया है तो अपन कहेंगे 11,850 और 11,990 12,000 को जो साइको लोजिकल जो लेवल्स होता है वो कई बार यह मान लीजिए लोग 12,000 के चक्कर में रह जाते हैं और 11,990 ही लोट जाता है ठीक ना जिस परकार आपको बता है कि जो बड़ी-बड़ी जो कोई भी जो सोपिंग कंपने होती है 12,990 ही जो हजार होता है लेवल्स को टच ना करके और वापस से एन्निटी भी रिवर्स कर जाता है ना मार्केट इसी परकार मार्केट चलता है चलिए यहां पर बात करते हैं FII के डाटा की और FII के डाटा से आपको किलियर कट बता दिया था कि आज के इंट्राडे के मार्केट में एक अच्छी सी बाइंग यहां पर बन सकती है तो आप देख सकते हैं पर चार्ट भी किस परकार एक बाउंस बेक इसने ले रखा है त अंदर के डाटा में आपन चलें ठाया अंदर के डाटा में और इसमें मैंने निफ्टी के टारगेट भी आपको दिया कि निफ्टी के टारगेट में बता है गयाराईजार शाह्सOR हम और XL faatगो fifth को ज्erntपर से लिशराइब उर से वाप्सने निफ्टी लोट चुका है और टाज की है ना तो बिल्कुल किर्कुयर कट है आपको बता दिया गये था और दोस्तों यहाँ अगर बात करें अपन कि क्यों मेरे इंडेक्स में बासा क्या हिस्या इब आरएंग बाइंग बिटा सकते हैं तो आ दे करोड भी अगर अपने तुलना की जाए तो 72 करोड भी कितनी बड़ी रखम होती है ना यह दो को बारा सो करोड की भी देखो इन्होंने यह क्या किया था डी आयाई ने बाई किया है ठीक है तो यह इफेक्ट पड़ा क्योंकि एफ़ाइन सेलिंग कितनी सी किया मातर 226 करोड क की और डी आय कितनी किया मार्केट के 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 मार्केट की रगएंग तो बाइइंग हुई है ठीक है उसके बार प्रचाहत यहां और आपको बताएं कि दो के को मिला के ठीक है और 72 क्रोड की index में भाई हुई जो निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों चले उसके लबावा option में भाई हुई है 1100 क्रोड की और देखो stocks future को तोड़ा-थोड़ा से इन्होंने सोट किया है जो कोई भी stock हो सकता है अज यह विट था ठीक है और यहां पर जो बिल्कूल इंट्रडे का बात की गए थी कि index को इन्होंने क्या किया था बाई कि देखो एंडेक्स future को इन्होंने भाई किता यह बैंक निफ्टी और निफ्टी तो इंट्रडे में आपको बता द बिल्कुल डेली की डेली यह वाज करना और अनलिसिस करना बहुत इंप्पोर्टेंट हो गया है दोस्तों क्योंकि market की जो चाल है न इन टाटा से पता लग जाती है कि किस परकार market की चाल आने अगे क्या कल क्या हो सकता है तो इसका तो मैं आपको भी वाज करके बता देता हू लेकिन एफ आई आई के जो डाटा होते हैं वो आते हैं लगवक्त साथ पीम पे आएंगे उसके पर सब में एफ आटा का इनलाइसिस करके आपको बता आँगार मार्केट की दोगो चाल आपन पकड़ेंगे किस परकार मार्केट की चाल यहां पर कल रह सकती है तो एफ आई के इक आकि अचे कि अपर रहे हैं यहां बात करें अगया अकर आपको बतादे मार्केट में जो इसका जू लेवल मार्केट का यह सबस्ट कहले और कहां किस ट्रेंज को तोड़ने के पश्चाद मार्केट उपर या नीचे निकलेगा आपको बता दें कि यह जो यह रहेगा देखो मार्केट की जो रहेगी आपको बता दें कि नीचे कि 11,650 हाना 11,650 कि 11,650 नीचे यह सपोर्ट के रूप में कारी करेगा और उपर कि उपर आपको बता दें कि यह कि 11,650 हाना यह 11,650 और 11,600 कर मार्केट इनी के बीच में तोड़े दिर मोवमेंट करेगा ठीक है जैसे इन दोनों तरप से किस भी एक रेंज ब्रेक आउट होती है यह नीचे ग्यारादा सासो अगर उपर ब्रेक आउट होता है ठीक है यहां सासो तीस तो ही और उसके पश्यात यहां पर आप देख सकते हैं जो लेवल सो कब होगा सासो चोवन का ठीक है मार्केट आज यह कहां मार्केट निया सपोर्ट लिया है देखते हैं पर बता दिया गया है कि मार्केट अगर जो रेंज में ने जो बनाई यह मार्केट इसी के बीच में बीच में बीच में रहने की पोसिब्लीटी है लेकिन मालीजा गेप आपको बताए गया यह उपर को फिर ब्रेक करता है मार्केट 1570 तक के टार्गेट आपको दिखा सकता है ओके दोस्तों यह टेक्निकल चार्ट से हैं बाकि और कुछ फेर बदल होगा यह टेक्निकल चार्ट है लेकिन अब इवनिंग में इसमें वह टार्टक करके पुछ फेर बदल होसकता है तो अपको जरूर अपडिट दिया जएगा ओके दोंकि बीडियो करता हूं और दोस्तों बीडियो अच्छाना आने तो मेरी तरफ से एएव आप इसको अच्छी तरफ गरिए और दोस्तों किसी परका सब्सक्राइब करें कि और डेली के लिटेस्ट मार्केट की चार के बारे में और इस टॉक्स अपडेट के बारे में बिल्कुल लेटेस्ट जानकारी